जय माता दी भक्तों, शुभ नवरात्रि भक्तों। माँ ब्रह्मचारिणी का दूसरे दिन जो है हम लोग नौ दिन के नवरात्र में दूसरे दिन जो है माँ ब्रह्मचारिणी का पूजन दर्शन किया जाता है भक्तों। माँ ब्रह्मचारिणी हम लोग को सौभाग्य प्रदान करती हैं भक्तों। इस दिन माँ ब्रह्मचारिणी के रूप में सर्वव्यापी ब्रह्मांडी चेतना का दूसरा स्वरूप नवरात्रि के दूसरे दिन भक्तों को आशीष देता है। ब्रह्म का अर्थ है वह परम चेतना जिसका न तो कोई आदि है और न कोई अंत, जिसके पार कुछ भी नहीं है। ब्रह्मचारी के रूप में भक्त ध्यानमग्न होकर परम सत्ता की दिव्य अनुभूति करते हैं। माँ के ब्रह्मचारी स्वरूप की आराधना करने वालों की शक्तियाँ असीमित अनंत हो जाती हैं। हे भक्तों, फलस्वरूप दुखों के ऊपर उठकर वह जीवन के सुखों को प्राप्त करता है। हे भक्तों, सतचित आनंदमय ब्रह्म की प्राप्ति कराना ही ब्रह्मचारी का स्वभाव है। सूर्य चंद्रमा के समान निर्मल, क्रांतिमय और भव्य रूप और दो भुजा वाली ब्रह्मचारी कौमारी शक्ति का स्थान योगियों ने स्वाधिष्ठान चक्र में बताया है। हे भक्तों, इनके एक हाथ में कमंडल और दूसरे में जप की माला रहती है। भक्तों को ब्रह्मचारी उनके प्रत्येक काम में सफलता देती हैं। वे सन्मार्ग से कभी नहीं हटने और जीवन के कठिन संघर्षों में बिना विचलित हुए अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं। इनका वाहन शिखर अर्थात पर्वत की चोटी को ही बताया गया है। हे भक्तों, माँ भगवती सूक्ष्म से सूक्ष्म रूप में भी शिव जी की प्राप्ति के लिए तप करती रहीं। तीनों लोकों में भगवती के इस रूप का तेज व्याप्त हो गया। तब ब्रह्मा जी ने आकाशवाणी से इस रूप को भगवान शिव को पति रूप में प्राप्त करने का वर दिया। हे भक्तों, देवी के इस रूप से जीवन पूजन से कठिन संघर्षों में भी मन विचलित नहीं होता है और दीर्घायु प्राप्त होती है। हे भक्तों, माँ दुर्गा के इस रूप को गुड़हल और कमल के फूल बेहद पसंद हैं। दूसरे दिन इन्हीं पुष्पों को अर्पित करने तथा चीनी, मिश्री और पंचामृत का भोग अर्पित करने से भगवती शीघ्र प्रसन्न होकर लंबी आयु और सौभाग्य प्रदान करती हैं भक्तों। तो इस दिन माँ ब्रह्मचारिणी का हम लोग को पूजन अर्चना करना चाहिए। नवरात्र के तृतीय दिन माँ ब्रह्मचारिणी का पूजन बहुत ही सौभाग्य प्रदान करता है। इस दिन माँ का जो है लाल फूलों से हम लोग को पूजन करना चाहिए। गुड़हल और कमल का फूल माँ को बेहद पसंद है। पंचामृत का भोग और चीनी और मिश्री का भोग माँ को बहुत ही पसंद है। इस पूजन से माँ प्रसन्न होकर हम लोग को सौभाग्य प्रदान करती हैं और लंबी आयु प्रदान करती हैं। हे भक्तों, आप लोग भी इस वीडियो से जो भी सहायता मिल सकती है उसे आप लोग ज़रूर लें भक्तों। यह वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही सहायक होगा भक्तों। तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखें और माँ ब्रह्मचारी रूप के स्वरूप की पूजा अर्चना का इससे ज्ञान आप लें और दूसरे दिन आप जो है नवरात्रन की पूजा का जो है लाभ उठावें। ये वीडियो आपको बहुत ही सहायता प्रदान करेगा भक्तों। माँ का रूप बहुत ही क्रांतिमय और बहुत ही सुंदर नवरात्र में लगता है। नौ दिन में नवरात्र में माँ बहुत ही बहुत ही आशीर्वाद हम लोग को प्रदान करती हैं और सारे सुखों को हम लोग के आंचल में माँ देती हैं। तो माँ के इस रूप का पूजन हमें करना चाहिए। जो विधिवत पूजन कर सकते हैं वो विधिवत करें, जो नहीं कर सकते हैं वो माँ की आरती गा दें, इससे भी माँ प्रसन्न हो जाती हैं। एक दीपक जलाकर और माँ की आरती अगर हम गा दें, तब भी माँ हम लोग को प्रसन्न होकर अपना सानिध्य देती हैं। तो हे भक्तों, आप लोग भी माँ के इस रूप का पूजन करें और माँ से सौभाग्य मांगे। माँ ज़रूर सबका सौभाग्य पूरा करेंगी और सबकी मनोकामनाएँ पूर्ण करेंगी। तो हे भक्तों, आप लोग भी नौ दिनों के नवरात्र में माँ के इस रूप की पूजा करें। द्वितीय में ब्रह्मचारिणी देवी की, ब्रह्मचारिणी देवी जो है सबके सौभाग्य को बनाती हैं माता। हे भक्तों, आप लोग तो नवरात्रन में बहुत ही खुश होकर माँ की पूजा अर्चना करें और बहुत ही आशीष पाएँ माँ का, बहुत आशीर्वाद में माँ का लें आप लोग और सबकी मनोकामनाएँ माँ पूर्ण करें। मिलती हूँ अगले अगले वीडियो में भक्तों।